Hello friends, welcome back to my channel आज का वीडियो बहुत ही खास है क्योंकि मैं आपको बताऊंगी गेहूं के जवारा कैसे होगा है घर पर और इसका जूस कैसे बनाते हैं और साथ ही साथ यह भी बताऊंगी कि इसे पीने से कितनी ज़्यादा फायते होते हैं चलिए friends, start करते हैं तो इस वीडियो को लाज सक जरूर देखिएगा पर फ्रेंड्स फर्स क्लिक ओन सब्सक्राइब बटरन और नेवर मिस्स बेल आइकान तो गेट नोटिफाइड अबाट मोर लेटस वीडियोज पहले हम देखेंगे गेहूं के जवार को उगाते कैसे हैं दोस्तों चलिए अब देखते हैं गेहूं की जवारा का जूस बनाते कैसे हैं अब बटरन सब्सक्राइब लेटस सब्सक्राइब रच्राइब लेटस अबस्तों बटरन पाल युण फचल अबस्तों कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो to कर दो कर दो goo कर दो कर दो कर दो Wiki बट फ्रेंड्स आप सोच रहे होंगे कि वीड ग्रास जूस याने गेहूं का जुआरा हमें पीने की जरुरत क्या है इसका सेवन क्यों करना चाहिए तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ गेहूं की जुआरा का जूस पीने से हमें 100 फायदे होते हैं आप सोच भी नहीं सकते या कितनी खतरनाक बिमार्यों को खतम करता है तो दोस्तों चलिए देखते हैं इसके फायदे और्थराइटिस के पेशिंट के लिए या किसी वर्दान से कम नहीं है इसमें केलशियम बहुत ज़्यादा होता है जो केलशियम की मेडिसन खाते हैं फिर भी कहते हैं केलशियम पूरा नहीं है बोडी में तो उनके लिए बहुत ही अच्छा है इसमें मैगनेशियम, आयरन, क्लोरोफिल ज़्यादा है यानि हरा रंग है जो खून बढ़ाने मदद करता है यानि HP भी बढ़ाएगा, WVC भी बढ़ाने में मदद करता है तो जिनकी सेल्स डाउन रहती हैं अकसर, उन्हें जरूर पीना चाहिए डेंगू की पेशिन को पिलाने से उनकी सेल्स दूसरे दिन ही इंप्रूव हो जाती है वैसे तो कैंसर में यह रामबान ओशिती है इसको पीने से रिजल्स ही बहुत ही अच्छे आए हैं जो आप सोच नहीं सकते पर जिने बलड कैंसर हैं उन्हें हम पीने के लिए मना करते हैं उसमें होता क्या है, बलड सेल्स पागलों की तरह बढ़ते जाते हैं उसमें वीड ग्रास जूस पीने के लिए मना किया जाता है इसमें गाजर से दुखना विटामिन A होता है और संत्रे से ज़्यादा विटामिन C होता है वीड ग्रास का सेवन करने से हमारे शरीर का मेटबोलिजम रेट बढ़ता है इसका जूस पीने से हमारे शरीर के सारे टॉक्सिंस को flush out करता है इस तरह से या weight loss करने में भी बहुत ही helpful है सुबर शाम खाली बेट 15 दिनों में ही 3-5 kg weight कम कर सकते हैं PCOD यानि polycystic ovarian disease और PCOS यानि polycystic ovarian syndrome को भी दूर करने में बहुत ही ज़्यादा helpful है या एक प्रकार का hormonal disbalance है इसमें fluid से भरा हुआ cyst जो है ये ovary में develop हो जाता है PCOD की problem आज की date में girls को बहुत ही ज़्यादा हो गई है तो इससे बचने के लिए आपको क्या करना है stress से दूर रहे और दूसरा सबसे अच्छा घरेलू इलाज है खाली पेट, सुबह शाम, weed grass juice पीएं याने गेहूं का ज्वारा का juice को अपनी डेली डाइट का हिस्सा बनाएंगे इसे आप medicine की तरह मत लें अपनी डेली डाइट में add करें इसे एक एक ग्लास सुबर शाम खाली पेट जरूर पीएं Thank you friends for watching our video, if you really like our video तो इसे जरूर शेयर करें और comment करके बता हैं कि is it really helpful for you or not